हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल होम एंटेटेन्मेंट पे आज हम अपने वीडियो में आपको बताएंगे पीनट शेक बनाने के बार में पीनट शेक बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए पीनट एक मुठ्थी अब इसको हम 2-3 घंटे के लिए भीगो देंगे भीगोने के बाद में ये कुछ इस तरह से दिखेगा देखे भीगोने के बाद हमने इसके छिलकों को निकाल लिया है दूल के अच्छे से अब इसके बाद में हमें क्या क्या चीजे लगेंगी इसे बनाने के लिए चलिए इसके बारे में आपको बता देते है जैसा कि आपने देखा लगभग आदा कटोरी हमारी है भीगोने के बाद में पीनेट इसके लिए हमें चाहिए चार डेट पांस काजू पांस बादाम और थोड़ी सी किश्मिस बागी चीजों के बारे में हम वीडियो बनाते बनाते आपको बताएंगे चलिए बनाना स्ट करते हैं पीनेट शेक बनाने के लिए हमने 500 ml दूद लिया है अब इसमें डालेंगे पीनेट इसके बाद में इसमें हम डालेंगे डेट लेकिन डेट की बीजों को हम निकाल लेंगे इस तरह से में डालेंगे अब काजू बादाम सबी चीजे को डालेंगे हमने इसमें तीन तीन यूज किया है और दो दो गार्निशिंग के लिए रख दिया है देखिए हमने तीन काजू, तीन बादाम और किश्मिस यूज किया और डेट को पूरा ही डाल दिया है और जो दो बादाम, दो काजू हमने बचाए हुए है उसको कार्णिशिंग में यूज करेंगे आप भी ऐसे ही करिएगा, आप शक्कर डालेंगे शक्कर आप स्वादा अनुसार डालीएगा, इसलिए हमने स्वादा अनुसार के कहा है जो कि डेट काजू बादाम डालने पर वह ऐसे भी मीठा हो जाता है तो आप अपने हिसाब से कम जादा रखिएगा, इसलिए हमने इसकी मातरा आपको नहीं बताई है चलिए इसको दिए खेलम करें देखिए itamani रेटियो गईया है अब भी आपको दिखाते हैं में पहुग बिल्कुल नहीं लगने देगा और कमजोरी भी नहीं आने देगा तो इसलिए आप ब्रत में तो जरूरी बना के पीएं वैसे भी पी सकते हैं लेकिन ब्रत के लिए बेस्ट आप्सन है चलिए इसकी गार्निशिंग कर लेते हैं जैसे कि हमने आपको बताया था कि दो काजू द यह पूरी तरह से तयार है हमारा पीनेटशेक आप भी इस तरह से पीनेटशेक बना के जरूर DAVID अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर आए अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो सट्सक्राइब करना मत बुलेगा ठैंक यो वेरी मास एब को वाचिं